Hello friend, welcome back to my channel. आज की video में मैं आपको readymade plazo ki lambai kam karna सिखाऊंगी और इसके अंदर मैं आपको कमर के हिसाब से lastic डालना सिखाऊंगी। अगर आपने भी readymade plazo लिया है और आप बिना पैसे वेस्ट करे उसकी लंबाई अपने हिसाब से कम करना चाहते हैं और उसके अंदर अपने साइज़ के हिसाब से lastic डालना चाहते हैं तो इस video को आपको शुरू से लेकर एंड तक देखना है। आपको बिल्कुल भी दिक्कत परेशानी नहीं होगी इस video को देखने के बाद अपने Plazzo ki lambai kam karne में और इसके अंदर lastic डालने में। तो मेरे Plazzo का ये कॉटन का कपड़ा है, तो मैंने इसे धो के सादा पानी में मैंने इसे धोया था और धो के मैंने इसे सुखा दिया है। अगर आपका भी कॉटन का कपड़ा है तो आप पहले उसे सादा पानी के अंदर धोएं और फिर सुखा लें, क्योंकि कॉटन के कपड़े की जो है हमारी की लंबाई एक से डेढ़ इंच कम हो जाती है। तो आपको इसे उल्टा करना है। मैंने इसे उल्टा कर दिया है। इसकी ये जो lastic है इसके ऊपर दो सिलाई लग रही है, इन दोनों सिलाइयों को आपको निकाल देना है और इसके अंदर जो lastic है उसे भी आपको निकाल के अलग रख देना है। और फिर आपको इसकी जो ये fitting की सिलाई है इस साइड में जो लग रही है और इस साइड में जो लग रही है, दोनों साइडों में जो fitting की सिलाई है इसे भी आपको उधेड़ देना है। और ये जो इसकी मोहरी है इसकी भी सिलाई आपको उधेड़ देनी है और इसके अंदर आपको अच्छे से परेश लगा देनी है। तो मैंने इसकी जो lastic थी वो मैंने निकाल दी है और इसकी ये जो fitting की सिलाई थी मैं आपको दिखाती हूँ। ये देखिए, मैंने ये fitting की सिलाई भी इसकी दोनों साइडों की निकाल दी है। आपको इसे फिर डबल में इस तरह से फोल्ड कर देना है। आपको इसका नेफा फोल्ड करने के लिए यहाँ पे पहले दो इंच का मार्जिन लेना है, उसके बाद में हम इसकी लंबाई के निशान लगाएंगे। तो मैं पहले पूरे में डॉट डॉट करके दो इंच पे निशान लगा रही हूँ। उसके बाद में मैं इंच टेप की मदद से इस निशान को सीधा कर दूंगी। मैं जो इसके अंदर lastic डालूंगी वो मैं डालूंगी सवा इंच चौड़ी lastic, तो इसीलिए मैंने इसके अंदर दो इंच का मार्जिन लिया है नेफा फोल्ड करने के लिए। उसके बाद में ये जो हमारा निशान है इस निशान पे आपको इंच टेप को रखना है और आपको जितनी भी Plazzo की तैयार लंबाई चाहिए उतने इंच पे आपको नीचे निशान लगाना है। तो मुझे जो इस Plazzo की तैयार लंबाई चाहिए वो मुझे चाहिए पैंतीस इंच की, तो मैं यहाँ पे नीचे पैंतीस इंच पे निशान लगाऊंगी और इस निशान को मैं इंच टेप की मदद से सीधा कर दूंगी। फिर आपको इसकी मोहरी फोल्ड करने के लिए मार्जिन लेना है। तो मैं जो इसकी मोहरी फोल्ड करने के लिए मार्जिन लूँगी वो मैं यहाँ पे ढाई इंच का मार्जिन ले रही हूँ, क्योंकि मैं इसकी जो मोहरी फोल्ड करूँगी वो मैं चौड़ी फोल्ड करूँगी। अगर आप पतली मोहरी फोल्ड करना चाहते हैं तो आप कम भी मार्जिन ले सकते हैं, डेढ़ इंच का या दो इंच का भी मार्जिन ले सकते हैं आप मोहरी फोल्ड करने के लिए। और इस निशान को भी मैं इंच टेप की मदद से सीधा कर दूंगी। फिर ये जो एक्स्ट्रा कपड़ा है इसकी आपको कटिंग कर देनी है। तो हमारे Plazzo की कटिंग हो चुकी है। मैं आपको फोल्ड करके दिखाती हूँ। ये देखिए, मैंने ढाई इंच का मार्जिन लिया है हम इसे इस तरह से फोल्ड करेंगे, पहले हाफ इंच कपड़े को फोल्ड करेंगे और फिर इस तरह से दो इंच कपड़े को फोल्ड करेंगे। तो ये हमारी मोहरी कुछ इस तरह से आएगी। और अगर आपने डेढ़ इंच का मार्जिन लिया है तो आपकी मोहरी कुछ इस तरह से आएगी पतली। आप अपने हिसाब से रख सकते हैं इसके अंदर मार्जिन मोहरी में। फिर मैं आपको इसके स्टिचिंग के बारे में बताती हूँ। तो आपको जो है इसका नेफा फोल्ड करना है। सबसे पहले लास्टिक डालेंगे हम, तो पहले हम नेफे को फोल्ड करेंगे। ये इसके आसन की सिलाई है, यहाँ से आपको इसके नेफे को इस तरह से फोल्ड कर देना है और इसके अंदर आपको डेढ़ इंच के बीच में सिलाई नहीं लगानी। मैं आपको चौक की मदद से निशान लगा के दिखा रही हूँ। मैंने दोनों साइडों में आपको निशान लगा के दिखा दिया है। इतने बीच के अंदर आपको सिलाई नहीं लगानी नेफे में, बाकी आपको इसका पूरा नेफा जो है फोल्ड कर देना है। मैं आपको यहाँ से फोल्ड करके दिखाती हूँ। देखिए इस तरह से आपको इसके नेफे को पूरे को फोल्ड कर देना है और इस पर आपको सिलाई लगा देनी है। हमने नेफे में दो इंच का मार्जिन लिया था तो आपको दो इंच कपड़े को फोल्ड करते हुए सिलाई लगा देनी है। हम इसके अंदर पहले नेफा फोल्ड करने की सिलाई लगाएंगे, उसके बाद में हम इसके अंदर लास्टिक डालेंगे। तो ये बहुत ही ज़्यादा आसान तरीका है इसके अंदर लास्टिक डालने का। इस तरीके से अगर आप बिगनर हैं तो भी आपको बिल्कुल भी दिक्कत नहीं होगी इसके नेफे के अंदर लास्टिक डालने में। तो मेरा ये जो निशान है वो आ चुका है, मैं यहीं से सिलाई को निकाल दूँगी। उसके बाद में आपको इसके अंदर लास्टिक डालनी है। तो आपको जो इसके अंदर लास्टिक डालनी है वो आपको कमर के हिसाब से डालनी है। आपकी जितनी भी कमर आती है उससे आपको दो इंच कम लास्टिक कट करके इसके अंदर डालनी है। मैं बताती हूँ आपको, मैंने ये लास्टिक ली है, जो इसकी चौड़ाई है वो सवा इंच है और जो हमारी कमर है वो है उनतीस इंच की। तो मैं पहले आपको उनतीस इंच नाप के दिखाती हूँ। देखिए उनतीस इंच है और इससे हम दो इंच कम करके लास्टिक कट करेंगे। हम सत्ताईस इंच की लास्टिक कट करेंगे। उसी तरह से जितनी भी आपकी कमर आए आप उससे दो इंच कम लास्टिक कट करें। अब मैं यहाँ पे कट कर लूँगी इस लास्टिक को। तो हमारी लास्टिक कट हो चुकी है। फिर आपको एक पिन लेना है इस लास्टिक को नेफे के अंदर डालने के लिए। तो मैंने ये पिन लिया है, इस पिन को आपको लास्टिक के अंदर डालना है। फिर इस पिन को आपको जो है ये जो हमने डेढ़ इंच नेफे पे सिलाई नहीं लगाई थी यहाँ से इसके अंदर डाल देना है और पिन की मदद से आपको इस लास्टिक को इसके पूरे नेफे के अंदर डाल देना है। आपको इसके नेफे के अंदर लास्टिक डालते वक्त ध्यान रखना है कि आपकी जो लास्टिक है बिल्कुल सीधी आनी चाहिए, कहीं से भी आपकी लास्टिक जो है नहीं मुड़नी चाहिए। आपको पिन के अंदर इस तरह से कपड़े को डालना है और फिर इस तरह से आपको इसे खींच देना है कपड़े को। जिस तरह से मैं करके दिखा रही हूँ सेम इसी तरह से आपको इसके नेफे के अंदर ये लास्टिक डालनी है।
तो देखिए हमारी ये जो सिलाई है नेफे की, ये यहाँ पे आ चुकी है। मैं यहीं से लास्टिक को जो है निकाल दूंगी इसके अंदर से। तो हमारी लास्टिक इसके नेफे के अंदर डल चुकी है। फिर आपको पिन को निकाल देना है। दोनों लास्टिकों को बिल्कुल मिला के पकड़ना है और हाफ इंच लास्टिक छोड़ते हुए आपको उसके अंदर सिलाई लगा देनी है। आपको उसके अंदर दो से तीन बार अच्छे से सिलाई लगानी है ताकि हमारी जो दोनों लास्टिक हैं अच्छे से आपस में अटैच हो जाएं और ये निकले ना। तो सिलाई हमारी लग चुकी है, ये देखिए। फिर आपको यहाँ से एक्स्ट्रा लास्टिक जो है वो कट कर देनी है। फिर आपको ये जो लास्टिक है इसे आपको अंदर की तरफ को करना है। इस तरह से प्लेटों को जो है खींचना है और इसे आपको अंदर की तरफ को करना है। फिर यहाँ से ये जो हमारा डेढ़ इंच का बीच खुला हुआ है, यहाँ से आपको लास्टिक को अंदर को करना है और इतने बीच पे जो हमने सिलाई नहीं लगाई थी, इतने बीच पे आपको उसके अंदर अब सिलाई लगा देनी है डेढ़ इंच पे। तो देखिए इसके अंदर सिलाई लग चुकी है। फिर ये जो इसकी प्लेटें हैं इन्हें आपको बिल्कुल इकसार करना है। आपके नेफे के अंदर बिल्कुल बराबर प्लेटें आनी चाहिए। इस तरह से कर देना है आपको ताकि बिल्कुल बराबर प्लेट आए। अब हमारी ये जो प्लेटें बिल्कुल बराबर आ रही हैं इसके नेफे के अंदर। फिर आपको इसके अंदर एक सिलाई बीचा बीच में लगानी है। तो आपको लास्टिक को इस तरह से खींचना है और इसके अंदर आपको एक सिलाई बीचा बीच में लगा देनी है। इस सिलाई से जो आपकी लास्टिक है बिल्कुल भी नहीं पलटेगी और सीधी की सीधी आपकी लास्टिक रहेगी। बस आपको इस तरह से कपड़े को खींचते जाना है और इसके अंदर आपको बीचा बीच में सिलाई लगाते जाना है। बहुत ही आसानी से आपकी ये सिलाई जो है लग जाएगी। तो सिलाई जो है हमारी वो लग चुकी है इसके अंदर। हमारे Plazzo के अंदर लास्टिक डल चुकी है। मैं आपको पास से दिखाती हूँ। देखिए कितनी फिनिशिंग के साथ हमारे Plazzo के अंदर लास्टिक डल चुकी है। उसके बाद में आपको उसकी मोहरी फोल्ड करनी है। तो हमने ये जो निशान लगाया है ये हमने उल्टी तरफ लगाया था। अब आपको इसे सीधा करना है। आपको उसकी सीधी तरफ निशान लगाना है। ये निशान जो है उल्टी तरफ लगा हुआ है। अब हम जो निशान लगाएंगे वो सीधी तरफ लगाएंगे ताकि हमें निशान दिखे कि हमें कितने कपड़े को फोल्ड करना है। तो मैंने ढाई इंच का मार्जिन लिया था लंबाई में, तो मैं यहाँ पे ढाई इंच पे निशान लगाऊंगी। अगर आपने डेढ़ इंच का मार्जिन लिया है या आपने दो इंच का मार्जिन लिया है मोहरी फोल्ड करने के लिए, तो आप उतने ही कपड़े पे निशान लगाएं और फिर इस निशान को इंची टेप की मदद से मैं सीधा कर दूंगी। तो देखिए हमारा निशान सीधा हो चुका है। अब इस निशान को देखते हुए ही हम मोहरी के कपड़े को फोल्ड कर देंगे। मैं आपको बताती हूँ। देखिए पहले हम हाफ इंच कपड़े को अंदर की तरफ को फोल्ड करेंगे, और फिर इस तरह से ये हमारा निशान देखिए दिख रहा है। इस निशान को देखते हुए ही हम कपड़े को फोल्ड कर देंगे मोहरी वाला जो है। सेम इसी तरह से आपको जो है इसकी दूसरी वाली मोहरी का जो कपड़ा है उसे भी फोल्ड करना है। फिर आपको इसकी fitting के निशान लगाने हैं तो आपको इसे डबल में फोल्ड करना है। और मैं आपको नाप के दिखाती हूँ जो इसका पौंचा है वो है सात इंच का। तो मैं यहाँ पे हाफ इंच कपड़ा छोड़ते हुए निशान लगाऊंगी। साढ़े छः इंच पे मैंने निशान लगाया है और इसके अंदर पूरे में मैं हाफ इंच का कपड़ा छोड़ते हुए fitting की सिलाई जो है लगा दूंगी। अगर आप इसके Plazzo की मोहरी कम रखना चाहते हैं तो आप अपने हिसाब से कम भी रख सकते हैं। तो अब हमारे Plazzo की जो लंबाई है तीन से चार इंच कम हो चुकी है और उसके अंदर हमने अपने साइज़ के हिसाब से lastic भी डाल ली है। हमारा Plazzo बनके बिल्कुल तैयार हो चुका है। अगर आपको हमारी video पसंद आई है तो हमारे video को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को अभी सब्सक्राइब करें ताकि आपको इसी तरीके की सिलाई की video मिलती रहे।